नमस्कार, Aasan Pal में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम ये मूंग की दाल लाए हैं और आपके लिए बताएँगे कि आप घर पर बैठे बैठे इसके छिलके कैसे निकाल सकते हैं। वैसे मूंग की दाल की हम लोग कई रेसिपी बनाते हैं। ये आप देख रहे हैं छिलका उतरी दाल है, खड़ी मूंग भी है और दरी हुई है। तो इसका हम लोग अपने घरों में दाल बनाने में भी इस्तेमाल करते हैं। इसकी हम लोग मुंगौड़ी भी बनाते हैं और मुंगौड़ी के साथ साथ हम इसकी पकौड़ी भी बना सकते हैं, यानी बहुत सारी रेसिपी बनती है। और साल भर इसको हम खाते हैं, स्टोर करके रख देते हैं। मूँग की दाल की जो बड़ी बनती हैं ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती हैं। बिना सब्जी के आप इसका पूरी साल भर लुत्फ़ उठा सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ है पापड़, तो हम इसके पापड़ भी बना सकते हैं। यानी मूंग की दाल की बहुत सारे व्यंजन बनते हैं, बहुत सी रेसिपी बनती हैं। आप जिस तरीके से चाहें मूंग का दाल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसके छिलके उतारने की जो तरीका है वो मैं आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच के लगभग तेल लिया है और जो हमने दाल ली है वो लगभग हमारी 400 से 500 ग्राम के लगभग है, यानी आधा किलो के आसपास हमने दाल ली है। एक चम्मच तेल डाला है और ये दो चम्मच के लगभग हमें इसमें पानी डाल देना है। और उसी चम्मच से देखिए हमने एक चम्मच नमक लिया है और उन तीनों चीज़ों का हमें घोल बना लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो जितनी चाहे मात्रा में दाल ले सकते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ी सी दाल लेकर आपको बता रही हूँ और आप चाहें तो दो चार किलो या पाँच दस किलो कितनी भी दाल आप इसको लेप करके रख सकते हैं। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि यदि आप ज़्यादा दाल ले रहे हैं तो कम से कम आपको तेल और पानी की मात्रा उतनी लेना है कि पूरे में इसका अच्छे से लेप लग जाए। यदि पानी या मान लीजिए तेल थोड़ा कम ज़्यादा हो जाए तो उससे कोई नुकसान नहीं है, कम नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से ये हमने पूरे में रगड़ कर अच्छा पूरा मिक्स कर दिया है ताकि ये एक जैसे अच्छी इसमें पॉलिश जैसी ये दिख रहा है। और इसे हमें लगभग कम से कम पंद्रह दिन के लिए रख देना है। तो ये देखिए अच्छे से मिला लिया, अभी ये एकदम से अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल से ताज़ी ताज़ी पॉलिश है। और फिर इसके बाद देखिए ये हमने ये पुरानी दाल है, ये हमने लगभग एक महीने के मतलब पहले इसको पॉलिश करके रख दिया था, तेल नमक और पानी का जो लेप करके। तो ये एक महीने बाद इस तरीके से दिख रही है। और जो आपने अभी ताज़ा देखी है तो ताज़ा ये इस तरीके से दिख रही है। तो इसमें और इसमें देखिए कितना परिवर्तन है। अब इसके छिलके उतारने के लिए ये दाल बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर मैं मिक्सी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो खलबट्टे से भी दाल के छिलके निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसका तरीका मैं बता दे रही हूँ, आपका काम ना बिगड़े इसके लिए यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ी सी मैंने छोटे जार में मूंग ले ली है, वही पालिश वाली। और देखिए इसका बटन को मुश्किल से एक से दो सेकंड के लिए ऑन ऑफ ऑन ऑफ करना है, ज़्यादा हमें देर तक नहीं इसको चालू रखना है। यदि आप ज़्यादा देर तक चालू रखेंगे तो आपकी दाल है उसका पाउडर बन जाएगा। तो ये देखिए दाल की जो हमारी फुकली है, इसके जो छिलके हैं ये निकल गए हैं। यदि आप थोड़ा और करेंगी तो और भी इसकी जो फुकली है वो निकल सकती है, लेकिन आपको इस चीज़ का आप ही को ध्यान रखना है कि हमें ज़्यादा नहीं घुमाना है। यदि आप ज़्यादा चलाएंगे तो ये दाल हमारी पिस जाएगी, इसका पाउडर बन जाएगा। अब जो बची हुई दाल है उसको भी मैं इसी तरह से ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके सारी दाल को इकट्ठा एकदम से ये पीस ले रही हूँ।
ये देखिए इसकी थोड़ी सी इसको एक दो सेकंड मात्र करने से इसके जो छिलके हैं वो उतर जाते हैं। अब सबसे इसका अच्छा तरीका है कि आपको जो आटा वाली आपकी जो छन्नी होती है तो आटे वाली छन्नी से आपको इसको छान लेना है। तो आप छान लेंगे तो नीचे आपका जो देखिए ये जो बचा हुआ है, जो आटा निकला है आटे वाली छन्नी से, तो इसकी जो फुकली है तो ये बहुत स्वादिष्ट इसकी रेसिपी बनती है। आप इसको पूड़ी में, पराठे में या कोई भी रेसिपी में आप इसके छिलके डाल देंगे तो ये बहुत ही अच्छी स्वादिष्ट और पौष्टिक और अच्छी लजीज रेसिपी बनती है। और ये देखिए इसके छिलके भी निकल आए हम। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि इसमें थोड़ा नमक हमने मिलाया था, तो जब भी कोई भी रेसिपी में आप इसके छिलके इस्तेमाल कर रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि इसमें नमक मिला हुआ है। तो देखिए ये हमारी दाल है तो इस तरीके से तैयार हो गई है। जो इसमें बचे हुए छिलके हैं तो उसको आप किसी भी थाली, परात या सूपे की मदद से आप इसके छिलके निकाल लीजिए। और ये देखिए आपको फटकने में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आई है क्योंकि आपने छान ली है, आपकी दाल का भी बढ़िया इस्तेमाल होगा। जो लोग वर्किंग है या जिन लोगों के यहाँ आना जाना ज़्यादा मेहमानों का लगा रहता है या आपके पास समय नहीं होता है या आप जल्दी जल्दी में कर नहीं पाते हैं, तो आप ये विधि ज़रूर इस्तेमाल करिए। आप ये विधि अपनाएंगे तो छिलके उतार के रख लेंगे तो आप कोई भी रेसिपी झटपट बना सकते हैं। दाल धोने की झंझट और पानी की और समय की बर्बादी को आप रोक सकते हैं। तो ये विधि आपको, ये मेथड आपको कैसा लगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल Aasan Pal को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप जल्दी से जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो में शुरू से अंत तक आप बने रहे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।